तो अगर ये प्रॉब्लम आपको भी फेस करने को मिल रही, चाहे आपका लैपटॉप हो चाहे डेस्कटॉप हो, जैसे आप अपना लैपटॉप या डेस्कटॉप ऑन करते हैं, यहाँ पे स्क्रीन पे कुछ इस तरह का मैसेज आता है, press control alt delete to restart, इस तरह का मैसेज आ रहा है। तो इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स कर पाए, बहुत ही आसान स्टेप में इसमें इस video में आपको बताने वाला हूँ। तो इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन जानने के लिए इस video को शुरू से लेकर अंत तक देखिए, बिना video स्किप किए। तो यहाँ पे देख सकते हैं मेरे जो है स्क्रीन पे control alt delete to restart का मैसेज आ रहा है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, सिंपल जो मैसेज यहाँ पे दे रहा है उसी को हम ट्राई करेंगे। कीबोर्ड में कंट्रोल अल्ट डिलीट बटन हम प्रेस करेंगे। ये देख सकते हैं control alt plus delete button, ये हमने प्रेस करने के बाद स्क्रीन पे हमारा ब्लैक हो गया, दोबारा से ऑन हो गया। जो भी आपका मदरबोर्ड का कंपनी का नाम होगा वो लिख के आ जाएगा। फिर वेट करिएगा, देखिएगा यहाँ पे आपका विंडोज ओपन होता है कि नहीं होता है। यहाँ पे देख सकते हैं ये प्रॉब्लम अभी फिक्स नहीं हुई, काफ़ी लोगों में हो सकता है प्रॉब्लम फिक्स हो गई हो। तो जिनकी प्रॉब्लम अभी फिक्स नहीं हुई उनको क्या करना है, तो यहाँ पे सीपीयू को आपको ओपन करना है। अगर आपका लैपटॉप होगा तो लैपटॉप में जहाँ पे आपकी हार्ड डिस्क लगी होगी उस पैनल को आपको ओपन करना है। ये हमने सीपीयू ओपन कर लिया है, कंप्यूटर हमारा अभी ऑन है, इसको हम ऑफ कर देते हैं। इसका पावर कनेक्शन हमने निकाल दिया है। कंप्यूटर पूरी तरह से ऑफ होने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं जो हमारी हार्ड ड्राइव डिस्क है, ये हार्ड डिस्क है, इसका कनेक्शन जो लगा हो, चाहे ये SATA Data Cable कनेक्शन हो या पावर कनेक्शन हो, इन दोनों कनेक्शन को निकाल के आपको अच्छे से क्लीन करना है। ये देख सकते हैं एक इस साइड हमारा कनेक्ट है और इस हार्ड डिस्क से SATA Data Cable जो निकली ये हमारे मदरबोर्ड में गई है। तो इन दोनों पॉइंट को आपको अच्छे से निकाल के क्लीन करना है। इसके साथ यहाँ पे आपका साटा पावर जो हार्ड डिस्क में पावर जाता है, ये पावर केबल है, इसको भी निकाल के आपको दोबारा से लगाना है क्लीन करने के बाद। तो ये प्रोसेस फटाफट कंप्लीट कर लेते हैं। और मदरबोर्ड में जहाँ पे साटा कनेक्टर लगा तो वहाँ पे साटा पोर्ट आपके और सारे भी दिख जाएंगे, कई साटा पोर्ट होंगे, दूसरे साटा पोर्ट में भी लगा के आप चेक कर लीजिएगा एक बार। और इसका कनेक्शन अच्छी तरीके से लगाने के बाद दोबारा से ऑन करके हम चेक करते हैं। तो यहाँ पर हमारे सिस्टम में सेम वैसे की वैसी प्रॉब्लम बनी हुई है जो press control alt delete to restart वाली प्रॉब्लम पहले थी। अगर आपके सिस्टम में जो कनेक्टर वगैरह लूज रहा होगा तो प्रॉब्लम आपकी रिजॉल्व हो गई होगी, फिक्स हो गई होगी। तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर ऑल क्लिक करके video लाइक करिए, कमेंट करिए, शेयर करिएगा। और अगर आपकी प्रॉब्लम अभी भी ऐसे बनी हुई है तो आपको क्या करना है, तो आपको फिर से सिस्टम को शट डाउन करना है पावर बटन से, या पावर केबल निकाल देना है आपको। इसके बाद एक साटा केबल नई या पुरानी कोई दूसरे सिस्टम में अगर लगी होगी, या दो साटा केबल आपके सिस्टम में कभी-कभी लगी रहती है डेस्कटॉप में। अगर लैपटॉप होगा तो लैपटॉप में साटा केबल नहीं लगी होगी। लैपटॉप के केस में ज़्यादातर आपका कनेक्टर ही लूज रहता है, क्योंकि वहाँ पे केबल नहीं लगी होती तो ऐसी कुछ प्रॉब्लम जल्दी देखने को नहीं मिलती है। तो यहाँ पे इसका केबल हम चेंज करेंगे, इस SATA Data Cable उसको बोलते हैं।
केबल थोड़ा सा अच्छी क्वालिटी की लीजिएगा, अगर नहीं आप लीजिएगा तो बाकी लिंक मैं video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। अब सिस्टम को फिर से ऑन कर दिया हमने। केबल चेंज करने के बाद देखिए नई केबल हमने लगा दिया है। अब वापस पे स्क्रीन की तरफ चलते हैं। तो यहाँ पे आप हमारे सिस्टम में दूसरा मैसेज आने लगा है, reboot and select proper boot device और insert boot media in selected boot device and press any key. इस तरह का मैसेज आ रहा है, प्रेस एनी की कर रहे हैं तो फिर से अगेन वही मैसेज लिख के आ रहा है। अगर आपके सामने इस तरह का मैसेज आ रहा है फिर से आपको शट डाउन करना है pc को। अब यहाँ पे इस हार्ड डिस्क में आपको देख सकते हैं एक पावर लगा होगा, पावर इसको कनेक्टर बोलते हैं, इस कनेक्टर को रिप्लेस करना है। आपके एस एम पी एस में एक पावर पोर्ट आपको और मिल जाएगा, यहाँ पे पावर कनेक्शन इस तरह का, उसको आपको इसमें लगाना है, क्योंकि कभी-कभी होता है कनेक्टर में पावर, उस कनेक्टर में पावर प्रॉपर नहीं जाती है, तो दूसरा कनेक्टर जो होगा उसमें आप लगा के देख लीजिएगा। इसके बाद pc को फिर से ऑन करते हैं हम। तो यहाँ पे हमारे सामने इस तरह का मैसेज आ चुका है। तो कीबोर्ड से जो है डाउन वाला बटन प्रेस करेंगे तो स्टार्ट विंडो नॉर्मली पे ऑप्शन आ जाएगा, फिर इंटर बटन हम प्रेस कर देंगे तो यहाँ पे विंडोज़ हमारी जो है बूटिंग के लिए स्टार्ट हो जाएगी। और इस तरह का अगर जो है स्कैनिंग वगैरह मांग रहा है तो आप कीबोर्ड से स्किप बटन करके स्कैनिंग स्किप कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए हमारी प्रॉब्लम सॉल्व हो चुकी है और यहाँ पे विंडोज़ हमारा जो ऑन हो चुका है। तो इस तरह से आप भी अपनी प्रॉब्लम को फेस कर सकते हैं। तो यहाँ पे मेनली इस सीपीयू में क्या प्रॉब्लम थी, यहाँ पे देखिए जब ये पुराना पावर कनेक्टर लगा हुआ था तब हमारा नहीं ऑन हो रहा था और SATA Cable भी हमने चेंज की है, और SATA Cable जब हमने नहीं लगाई तब भी प्रॉब्लम सेम वैसी की वैसी थी, बस मैसेज जो है दूसरा आने लगा था, जो कंट्रोल और डिलीट वाला मैसेज था वो गायब हो चुका था। मेनली यहाँ पे दोनों कनेक्टर हमारा प्रॉब्लम कर रहा था, ये SATA Data Cable भी पास नहीं कर पा रहा था और हमारे हार्ड डिस्क में पावर भी नहीं जा पा रहा, जो पुराना कनेक्टर था ये पावर भी नहीं दे पा रहा था पूरी तरीके से, इसलिए ये हार्ड डिस्क बूट ना करके जो हमारे सिस्टम पे जो है ऑन नहीं हो रहा था, विंडोज़ ऑन नहीं हो रही थी। हो सकता है आपके केस में कुछ अलग प्रॉब्लम हो, तो अगर किसी भी जो है तरीके से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हुई होगी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर ऑल जरूर क्लिक कर दीजिएगा और वीडियो लाइक करिए, कमेंट करिए, शेयर करिए। और अगर इसके बाद भी आपकी प्रॉब्लम रिजॉल्व नहीं हुई है तो आपको क्या करना है मैं आपको बता रहा हूँ। तो pc को restart करिएगा या शटडाउन कर दीजिएगा। अगर restart आपने किया तो restart जैसे हो जाएगा, यहाँ पे स्क्रीन पे ब्लैक हो जाएगा। ऑन होने से पहले आप कीबोर्ड में डिलीट बटन होगा, इसको प्रेस करिएगा, या ऑन करने के बाद डायरेक्टली डिलीट बटन प्रेस करिएगा तो आपका बायोस ओपन हो जाएगा। या बायोस ओपन करने का अगर कोई ब्रांडेड सिस्टम है, अगर आपका डेल का एचपी का है तो डेल में जो है एफ टू से बायोस ओपन होता है, या एचपी या कॉम्पैक्ट का है तो एफ टेन से ओपन होता है, या किसी अदर कंपनी का तो नेट पर सर्च करके देख लीजिए किस बटन से आपका बायोस ओपन होगा। तो ये हमारा बायोस ओपन हो चुका है। बायोस का इंटरफेस अलग अलग हो सकता है, तो अगर इस तरह का इंटरफेस होगा तो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा प्राइमरी आईडी करके मिल जाएगा। यहाँ पे देखिए हमारी हार्ड डिस्क शो कर रही है। तो एक तरह से ये चेक कर सकते हैं कि आपकी हार्ड डिस्क यहाँ पे सिस्टम में शो कर रही है कि नहीं शो कर रही। दूसरा ऑप्शन बूट में जाने के बाद बूट का आपको ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पे बूट डिवाइस में जाके आप चेक कर सकते हैं, फर्स्ट बूट डिवाइस या सेकंड बूट डिवाइस या कुछ और ऑप्शन अगर दिखाएगा तो वहाँ पे आपकी हार्ड डिस्क शो कर रही है, यहाँ पे कंपनी का नाम लिख के आ रहा है। या हार्ड डिस्क ड्राइव में जाके आप चेक कर सकते हैं आपकी हार्ड डिस्क शो कर रही है कि नहीं कर रही। अगर हार्ड डिस्क आपकी नहीं शो कर रही है तो इस केस में आपकी हार्ड डिस्क ख़राब हो सकती है अगर आपने कनेक्टर वगैरह चेंज करके सब कुछ देख लिया है तो। तो ये लास्ट ऑप्शन है, सब चीज़ अगर ट्राई कर लिया उसके बाद आपको लास्ट में ये ट्राई करना है कि हार्ड डिस्क आपकी शो कर रही है कि नहीं कर रही है। अगर नहीं कर रही है तो आपको हार्ड डिस्क रिप्लेस करनी पड़ेगी। अगर हार्ड डिस्क शो कर रही तो आपको क्या करना है, तो आप फिर आपको विंडोज़ रिंस्टॉल करना है एक बार, तो आपकी प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी। विंडोज़ हो सकता है वहाँ पे आपकी करप्ट हो गई तब भी आपका जो है ऐसा जो है मैसेज आता है। अगर इन सब सोल्यूशन को जो मैंने बताया इसको आपने ट्राई कर लिया है तो, तो I hope जो इस video में control alt delete to restart वाली प्रॉब्लम आ रही थी इसका सोल्यूशन आपको मिल गया होगा। तो video पसंद आई तो लाइक करिए, कमेंट करिए, शेयर करिए। तो मिलते हैं अगली video में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।